Welcome back to GK Codelabs. सारे नॉर्मल व्लॉग्स की तरह ये भी एक uh, हिंदी में व्लॉग होने वाला है। इस वीडियो में एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट चीज़ मैं बताना चाहता हूँ। इन केस अगर आप लोग ऐसे हैं कि जो नया यूट्यूब चैनल स्टार्ट करना चाहते हैं और अगर मेरे चैनल पे हैं तो मोस्ट ऑब्वियस के थोड़ा बहुत टेक्नोलॉजी रिलेटेड और थोड़ा बहुत नई नई कोडिंग लैंग्वेजेस और ऐसा जो कुछ भी आता है इसके रिलेटेड व्लॉग्स बनाना चाहते हैं। तो इसमें देखिए एक चीज़ तो होता है कि आप स्क्रीन रिकॉर्ड करके डाल दो, बट उसमें उतना इंटरेक्शन नहीं हो पाता है आपकी ऑडियंस से। सो, काफ़ी लोग ये चाहते हैं कि हम ऐसा बनाएं कि हमारा फेस भी आ जाए और जो हम बताना चाहते हैं वो तो हम स्क्रीन रिकॉर्डिंग में दिखाई देंगे। तो इसके लिए धीरे धीरे ग्रेजुअली जैसे या हो सकता है कि आप स्टार्टिंग में ही ऐसा फीलिंग आती है कि क्या मोबाइल कैमरा सही रहेगा या कोई और कैमरा भी लिया जाए, और हो सकता है हमारी रिक्वायरमेंट थोड़ी ज़्यादा भी हो कि एक कैमरा ले लिया और उससे खाली हम indoor शूट ही अच्छा कर पा रहे हैं। ऐसा इसमें ऐसा इन्वेस्टमेंट करना, क्योंकि हर एक कैमरा चालीस पचास हज़ार से कम नहीं आता है। तो मोस्टली लोग Go Pro की तरफ जाते हैं कि Go Pro ले लें और उसमें indoor शूट भी कर लेंगे और थोड़ा बहुत हमारा outdoor शूट जैसे कहीं बाहर जाते हैं तो वो भी हो जाएगा। तो ये एक कैटेगरी ऑफ पीपल है जो मोबाइल से और Go Pro में थोड़ा सा कंफ्यूज होते हैं कि मोबाइल से रिकॉर्डिंग करें कि Go Pro से करें, indoor में कौन सा अच्छा रहेगा। तो इस वीडियो में मैं यही थोड़ा सा इलेबोरेट करूंगा कि कौन सा लेना चाहिए। मैं दोनों यूज़ कर रहा हूँ और मेरे सारी वीडियोस भी, I am a data engineer, so technology को एक्सप्लेन करना और मोस्टली वीडियो स्क्रीन रिकॉर्डिंग पे होती हैं, बट थोड़ा रियलिस्टिक इंटरेक्शन के लिए मैं इस तरह से इंटरेक्ट करने के लिए भी थोड़ा बहुत कैमरा, फ़ोन और मैंने थोड़ा सा अपना सेटअप अपग्रेड किया है, ऑल्दो बहुत ही मिनिमल सेटअप है, तो इस रीज़न से मैंने ये अपग्रेड किया है। तो जो मैंने फेस किया, I am a newbie, और जैसे कि आजकल के लिंगों में कहते हैं I am a noob, but still जो भी मैंने फेस किया आप लोग भी वही फेस करोगे, उसके बारे में थोड़ा सा डिस्क्राइब करूंगा और आपको Go Pro और मोबाइल कैमरा इसमें से क्या चूज करना चाहिए ये भी इस वीडियो में एक्सप्लेन करूंगा। तो सबसे पहले थोड़े से सैंपल्स देख लो आप लोग जो कि मैंने रिकॉर्ड किए हैं outdoor indoor दोनों में। और इसमें बस ये ध्यान रखना, मेरे पास जस्ट तीन कैमराज हैं, एक Go Pro, एक One plus NORD और एक मेरे पास एक सेकेंडरी कैमरा फ़ोन है जो है Realme 5 Pro, जो मैं पहले यूज़ करता था बट अब मेरा सेकेंडरी बन गया है। तो मैं वो अब कैसे दिखाऊं, क्योंकि अभी मेरा जो वन प्लस है उससे मैं ये रिकॉर्ड कर रहा हूँ, लेकिन चलिए अभी मैं आपको दोनों दिखा देता हूँ।
I'm cutting ties. Look at these eyes. They're not here to please you. There was a time you could have been mine before all that you put me through. I knew that you were trouble, but I love that you're bad. I'm living in this bubble and it makes you so mad. You can say hello, but I don't need you to like me. Don't need you to like me. Don't need you to like. You can watch me go, cause I don't need you to like me. Don't need you to like me. Don't need you to like me. You can say hello, but I don't need you to like me. Don't need you to like me. Don't need you to like. You can watch me go, cause I don't need you to like me. Don't need you to like me. Don't need you to like me. Don't need you to like.
और ये वीडियो जो अब आ रही है ये Realme 7 Pro से होगी, क्योंकि वो मेरा सेकेंडरी कैमरा है, क्योंकि बाकी दो प्राइमरी कैमरा मुझे आपको स्क्रीन पे दिखाने हैं। तो ये है मेरा वो सेकेंडरी स्मार्टफोन जो है Realme 5 Pro। तो अब मैं इससे रिकॉर्ड करता हूँ क्योंकि मेरे पास और कोई ऑप्शन नहीं है। इसको मैं लगाता हूँ यहाँ पे। तो ये दोनों कैमरा मेरे प्राइमरी कैमराज हैं और इसमें मैं आप लोगों को डिफरेंस बताऊंगा कि मैंने क्यों ये चूज़ किया और क्यों ये चूज़ किया और कौन सा बेटर है, या दोनों आपको कंसिडर करने चाहिए। थोड़ा बहुत इन्वेस्टमेंट अगर आप कर सकते हो तो क्या चीज़ कंसिडर करनी चाहिए इन दोनों को लेने से पहले, या फिर कौन सा नहीं लेना चाहिए। तो पहले देख लेते हैं कि कितना खर्चा हुआ इन ऑल this. सो ये तो मेरा प्राइमरी फ़ोन था पहले, अब सेकेंडरी है। बट जब मुझे लगा कि मुझे थोड़ा सा इन्वेस्ट करना चाहिए अपने सेटअप पे, ऑल्दो बहुत मिनिमल है, बट मैंने सोचा कि मैं आईफोन ले लूँ या फिर कोई अच्छा कैमरा ले लूँ। तो अच्छे कैमरे पे डिपेंड करता है कि आप फ़ोटो खींचना चाहते हो या वीडियो बनाना चाहते हो, तो उसमें भी बहुत ऑप्शंस हैं इस समय। एज अ यूट्यूबर अगर आप गूगल करते हो या फिर यूट्यूब पे सर्च करते हो कि कौन सा कैमरा बेटर है, तो आपको पचास तरह की चीज़ें मिलेंगी। बट जैसे कि डीएसएलआर ले लो या फिर जो मिररलेस कैमराज आते हैं उनको ले लो, उसमें आपको बहुत ज़्यादा प्रोफेशनलिज्म चाहिए। लेकिन मेरा टेक्निकल बैकग्राउंड है, ऑल्दो या मतलब थोड़ा सा सुनने में लगता है कि हाँ टेक्निकल बैकग्राउंड है, लेकिन हाँ टेक्निकल कैमराज और ये फोटोग्राफी में नहीं है, मेरा टेक्निकल डेटा इंजीनियरिंग में है। तो आ, मैं उतना श्योर नहीं था, मुझे ऐसा चाहिए था कि just I click it and मेरा काम बन जाना चाहिए। तो उसमें मुझे Go-Pro उस समय थोड़ा सा सही डील लगी कि मैं थोड़ा सा जैसे व्लॉगिंग करते हैं, जैसे ट्रैवल करते हैं तो उसको भी शूट कर सकता हूँ, और नहीं तो देखते हैं कितना बेटर है indoor shoots के लिए। तो मैंने थोड़ा सा कंसिडर किया, थोड़ा बहुत स्किल्स चाहिए, ज़्यादा नहीं, लेकिन indoor shoots भी कर सकते हो आप, वही सब हम डिस्कस करेंगे इस वीडियो में। तो उस वजह से मैंने ये GoPro Hero 8 Black ले लिया। बट उसके बाद मुझे रियलाइज़ हुआ कि हाँ, कैमरा तो बहुत अच्छा है, और मैं गोवा गया था और एक आध जगह और आउटिंग करी थी, तो कैमरा बहुत अच्छा है, एक्शन शूटिंग के लिए बहुत अच्छा है, बट लो लाइट में आप कर सकते हो, बट थोड़ी सी ट्वीकिंग चाहिए। तो अभी let's get to the point, काफ़ी लंबा हो गया, but let's get to the point कि ऐसा क्या है जो आपको एक स्मार्टफोन और एक Go-Pro में कंसीडर करना होता है, क्या प्रोज क्या कॉन्स है, और उस हिसाब से फिर हम फाइनली मैं ये भी बताऊंगा कि आपको Go-Pro लेना चाहिए या फ़ोन लेना चाहिए स्पेसिफिकली। तो कुछ पॉइंट्स डिस्कस कर लेते हैं, थोड़ा सा टाइम लगेगा लेकिन आपकी बाइंग डिसीजंस बहुत अच्छी हो जाएंगी इसके बाद, क्योंकि आप समझ लो आ, मैंने ये Go-Pro लिया था Hero 8 Black, ये ऑलमोस्ट थर्टी थाउजेंड का पड़ा था, बट ये Go-Pro लेने से ही काफ़ी नहीं है, इसके बाद इसकी एक्सेसरीज एंड जो नाटक नौटंकी है वो सब ही ऑलमोस्ट सिक्स सेवन थाउजेंड की पड़ जाती हैं, तो ऑलमोस्ट फोर्टी थाउजेंड ऑड का मुझे पड़ा ये। और उसके बाद जब रियलाइज़ हुआ कि चलो फ़ोन लेके देखते हैं तो फ़ोन भी अच्छे कैमरे का चाहिए, तो फ़ोन वन प्लस लिया तो वो भी अराउंड थर्टी थाउजेंड का पड़ा, तो ऑलमोस्ट सिक्सटी सेवेंटी थाउजेंड तो हो ही गया। तो वो आपको डबल खर्चे ना करने पड़े, इस वजह से ये थोड़ा सा सजेशन मैं दे रहा हूँ, आप देख लो। तो पहले डिस्कस कर लेते हैं कि क्या कुछ ये दोनों कैमरास, एक स्मार्टफोन कैमरा और एक Go-Pro, मैं हीरो 8 ब्लैक को एज अ रेफरेंस लेके चल रहा हूँ और वन प्लस नॉर्ड को एक रेफरेंस लेके चल रहा हूँ, क्योंकि दोनों मिड रेंज डिवाइसेस हैं और एज अ स्टार्टिंग यूट्यूबर आपको इसी रेंज में चीज़ें चाहिए होंगी पच्चीस से तीस हज़ार में। तो क्या चीज़ें ये दोनों डिवाइसेस देते हैं? पहली चीज़ है एक नेचुरल सा optimization, not natural as a nature but एक easy to go, like click and you are done, ऐसा कुछ ऑप्टिमाइजेशन स्मार्टफोन्स ज़्यादा दे देते हैं, क्योंकि उसमें फिल्टर्स होते हैं और काफ़ी सारी चीज़ें एक क्लिक पे दिया आपको दिखा कि हाँ मेरी वीडियो अच्छी आ रही है and you are good to go. तो ऐसी चीज़ें स्मार्टफोन में ज़्यादा होती हैं। तो मेरे वन प्लस में मुझे इस तरह के काफ़ी अच्छे रिजल्ट्स मिले, बट और पॉइंट्स भी कंसीडर करने ज़रूरी हैं। वही चीज़ें अगर आप एक Go-Pro में करना चाहते हो उसमें भी सारी सेटिंग्स हैं, आपका वाइट बैलेंस है, कलर स्कीम्स हैं, एक्सपोजर है, उसको थोड़ा सा आप ट्वीक करो, बहुत ज़्यादा टेक्निकल नहीं है। अगर आप ऑलरेडी टेक्निकल वीडियोस बना रहे हो, थोड़ा सा indoor हो, तो ये बहुत बड़ी टेक्निकल चीज़ें नहीं है, आप कर सकते हो, बट स्मार्टफोन में एक क्लिक में हो जाता है। बट इसका एक ड्रॉबैक बहुत बड़ा है, वो इस वीडियो में आपको पता चलेगा धीरे धीरे, जैसे जैसे मैं सारे पॉइंट्स बताता हूँ। तो कस्टमाइजेशन वाली पहली चीज़ हो गई, फिल्टर्स विल्टर्स आप लगा लो फ़ोन में, और Go-Pro में उतना नहीं मिलता, थोड़ा सा नेचुरल और थोड़ा सा कस्टमाइज्ड वे में ऑल्दो मिलते हैं उसमें कुछ स्कीम्स, बट बहुत ज़्यादा आपके indoor शूट के लिए स्पेसिफिक नहीं है। वो एक एक्शन कैमरा है, आप बाहर जाओगे तो वो stability related, angle related, wide angle चाहिए पूरा मेरे को, जहां मैं जा रहा हूँ फॉरेस्ट चाहिए, उससे रिलेटेड है, ना कि आपके indoor और आपकी टेक्निकल वीडियो से रिलेटेड। वो आपके लिए नहीं बना है, लेकिन हमें कंसिडर करना है क्योंकि हमारी रेंज में आ रहा है। तो ये पॉइंट ध्यान रखना थोड़ा सा। अब मेन चीज जिसकी मैं बात कर रहा हूँ, लो लाइट, क्योंकि आपको indoor शूट करना है तो ऑब्वियसली लाइट लो होगी। अगर आप देखोगे तो मेरे पास एक ये सामने रिंग लाइट लगी हुई है और एक सिर्फ एक लाइट है मेरे रूम में, सिर्फ एक लाइट, और उसमें एक स्मार्टफोन से ऐसा रिजल्ट है जो आप देख रहे हो। कुछ इसमें एडिटिंग नहीं है, कुछ भी नहीं है, मतलब कलर ग्रेडिंग और कलर से लाइट से रिलेटेड कोई भी एडिटिंग नहीं है। तो ऐसा रिजल्ट आपको मिल सकता है एक स्मार्टफोन से। आ, एक चीज और, जैसा कि मैंने बताया मैं एक रेफरेंस लेके चल रहा हूँ वन प्लस नॉर्ड को, तो उसका कैमरा थोड़ा अच्छा है। सैमसंग, वन प्लस और ओप्पो, इन सब के कैमराज थोड़ा सा अच्छा होते हैं मैं कह सकता हूँ, लेकिन ये आप मान के चलना कि स्मार्टफोन अगर यूज़ कर रहे हो तो थोड़ा सा अच्छा ले लेना, मतलब थोड़ा सा इन्वेस्टमेंट तो करना ही पड़ेगा। ऐसा नहीं है कि आप सात आठ हज़ार के फ़ोन में और एकदम जैसा आप चाहते हो वैसा रिजल्ट आपको मिल जाए, क्योंकि मेन चीज़ थोड़े से अच्छे smartphone near about twenty to thirty thousand की रेंज में आपको रिजल्ट्स मिलते हैं, क्योंकि इसमें कैमरा सपोर्ट करता है आपके ten eighty p sixty F P S. तो अगर कोई camera ten eighty p sixty F P S support कर रहा है तो उसमें आपको थोड़े से स्मूथ रिजल्ट्स मिलेंगे। अगर कोई thirty F P S, twenty four F P S ऐसा सपोर्ट करता है तो बहुत ज़्यादा अच्छे रिजल्ट्स नहीं मिलेंगे, थोड़ा सा स्टटरिंग टाइप की आएगी वीडियो में। तो sixty F P S and ten eighty P अगर ऐसा है आपका स्मार्टफोन तो आप स्टार्ट कर सकते हो। तो चलिए ये तो कंसीडर कर लिया, बट हाँ, let's come back to our low light situations. Low light situation जहां पे आती है, सबसे बड़ी प्रॉब्लम इंडिया में जो है वो है स्क्रीन में फ्लिकरिंग आना।
फ्लिकरिंग जब आती है तो बहुत इश्यूज हैं। फ्लिकरिंग आपने देखा होगा कि इन केस जैसे आप अपने स्मार्टफोन से भी अगर नहीं हो रहा है तो अभी अपना स्मार्टफोन ऑन करो और एक लैपटॉप की स्क्रीन या अपनी एक लो लाइट में अपनी सी एफ एल या ट्यूब लाइट की स्क्रीन में कोई भी चीज़ आप रिकॉर्ड करके देखो, उसमें एक फ्लिकरिंग टाइप की आएगी। सबसे बड़ी प्रॉब्लम है क्योंकि आप indoor शूट कर रहे हो, या तो ट्यूब लाइट है या सी एफ एल है। सो उसमें प्रॉब्लम ये है कि इंडिया में लाइट आती है 50 हर्ट्ज फ्रीक्वेंसी पे। आपकी नेकेड आईज ये चीज़ नहीं रिकॉग्नाइज कर पाएंगी, बट कैमरा रिकॉग्नाइज कर लेता है कि वो जो 50 हर्ट्ज की फ्रीक्वेंसी पे लाइट आपको परमानेंटली जली हुई दिख रही है और वो ऑन ऑफ ऑन ऑफ होती है, जो कि आपकी नेकेड आई कैप्चर नहीं कर पाती है, बट कैमरा कर लेता है। अगर उसके पास प्रॉपर एक्सपोजर नहीं है, उसकी शटर स्पीड प्रॉपर नहीं है, जो कि ऑब्वियसली आप नहीं करोगे क्योंकि आप स्मार्टफोन और Go Pro पे जा रहे हो, तो ये इशू हो सकता है indoor लाइट में। सो, अगर आप indoor लाइट में स्मार्टफोन या Go Pro पे जा रहे हो तो आपको ये देखना पड़ेगा आपकी लाइटिंग कंडीशंस प्रॉपर हो। आप रिंग लाइट ले सकते हो, आप सॉफ्ट बॉक्स ले सकते हो जिसमें अच्छी प्रॉपर लाइट आ जाए, तो आपकी ये प्रॉब्लम रिजॉल्व हो जाएगी। और ये सबसे बड़ी प्रॉब्लम है, I must tell you. अगर आप ट्राई करोगे आपको पता चल जाएगा। ये तो हो गया कि आपने सब कुछ अच्छा सेटअप ले लिया, कि लाइट भी अच्छी ले ली, सॉफ्ट बॉक्स ले लिया, सब कुछ ले लिया। अब रिजल्ट कहाँ पे अच्छे आएंगे? Results no doubt natural light में ज़्यादा अच्छे आएंगे। अगर आपने मेरा बी रोल देखा होगा तो वो मैंने सारा outdoor शूट किया है, क्योंकि वो वो जो फ्लिकरिंग होती है वो ऑल्दो आप एडिटिंग में मैनेज कर सकते हो, बट ऐसा ज़रूरी नहीं है कि वो पूरा प्रॉपरली आपको शो हो ही जाएगा। अगर outdoor में शूटिंग करते हो नो प्रॉब्लम, Go Pro पे जाओ या फिर स्मार्टफोन पे जाओ, अच्छा कैमरे वाला, दोनों ही बढ़िया है। एक चीज़ जो काफ़ी इंपॉर्टेंट है कि अगर बंदा कंसिडर करता है कि तीस हज़ार का, क्योंकि मेरे दोनों नेक टू नेक हैं, तीस हज़ार का ही मेरा Go Pro पड़ा, ऑल्दो एक्सेसरीज ज़्यादा पड़ी, और तीस हज़ार का ही मेरा स्मार्टफोन पड़ा। बट डिफरेंसेस क्या है, डिफरेंसेस बाद में पता चलते हैं जब आप Go Pro ले लेते हो। Go Pro की कॉन्स बता रहा हूं मैं, क्योंकि आप Go Pro जब ले लोगे उसके बाद आपको पता चलेगा कि मैं जो वीडियोस हैं उसको तो शूट ही नहीं कर पा रहा हूं। क्यों? क्योंकि वो एरर दे रहा है। एरर क्या दे रहा है कि मेमोरी कार्ड नहीं है। अब भाई मैं शूट कर रहा हूं, वो वीडियो सेव भी तो होनी चाहिए, तो आपको ऐसा कुछ मेमोरी कार्ड भी लेना होगा। अब वो जो कार्ड है ये भी कुछ स्पेसिफिक कंडीशंस का होना चाहिए, इसमें भी अलग अलग स्पीड होती हैं। तो अगर आप देखो कि ये ए टू स्टैंडर्ड का है और इसकी 160 सिक्सटी एमबीपीएस स्पीड दिख रही है। तो आप क्लास टेन, लोगों ने मोस्टली क्लास टेन सुना होगा कि क्लास फोर ले लें, क्लास टेन, क्लास टेन तो बहुत बढ़िया होता है, बहुत फास्ट होता है। नहीं, क्लास टेन में भी आपको वर्जन्स मिलते हैं जिसमें स्पीड अलग अलग है, और ये जो वर्जन है ये आपको लोकल शॉप्स पे बहुत कम मिलता है, मोस्टली ऑनलाइन मिलेगा, मिल जाएगा इजीली, बट ऑनलाइन ही मिलेगा। तो अगर जैसा कि मेरे साथ हुआ, मैंने Go Pro मंगा लिया और मैंने सोचा कि मैं जाके मार्केट से ले लूँगा, अभी देख लेते हैं कि कौन सा, मे बी वहाँ पे कुछ कैटलॉग में कुछ अलग लिखा हो तो उस हिसाब से मैं मेमोरी कार्ड ले आऊँगा। लेकिन फाइनली यही हुआ कि मुझे इसी स्पीड का लेना है, 160 Mbps, और इससे ज़्यादा भी आते हैं अच्छे वाले, तो वो मुझे लेना ही था। तो मैं गया वहाँ पे, मार्केट में कहीं भी अवेलेबल नहीं है। क्लास टेन अवेलेबल है बट 160 Mbps वाले अवेलेबल नहीं है, 100 Mbps तक हैं, लेकिन वो भी क्लास टेन है लेकिन अवेलेबल ही नहीं थे। तो फाइनली वही है कि फिर ऑर्डर किया, लेकिन फिर भी अंदर से जब कुछ नया गैजेट आता है तो मन तो करता है कि इसमें रिकॉर्ड करके देखें। फिर भी सात आठ सौ रुपये अलग खर्च किए और एक क्लास टेन मेमोरी कार्ड में लेके आया, मेरे पास था नहीं उस समय, तो वो मैं लेके आया और मैंने Go Pro में डाल के देखा, ठीक है अच्छी रिकॉर्डिंग कर रहा है, लेकिन अगर आप 4K पे रिकॉर्ड करते हो या थोड़े हाई एफपीएस पे रिकॉर्ड करते हो तो वो वीडियो क्वालिटी ऐसी नहीं आएगी ऑब्वियसली, क्योंकि उसकी मेमोरी कार्ड की स्पीड उतनी नहीं है। तो फिर फाइनली चलो चार पाँच दिन लगे, ये मेमोरी कार्ड आ गया, ये डाला है तो थोड़ा सा रिजल्ट अच्छा आ रहा है। अब पता नहीं, हो सकता है इससे अच्छे मेमोरी कार्ड में और अच्छा आ जाए, लेकिन मेरा काम चल रहा है। अब दूसरी चीज़, अब आपने Go Pro ले लिया, तो ये मान लो आपने ले लिया, अब इसको लेके कैसे घूमोगे? अलग से तो लेके घूमोगे नहीं, ऐसे एक चीज़ ऐसे लेके तो घूमोगे नहीं। तो अब आपको इसका स्टैंड चाहिए, स्टैंड चाहिए और इसको फिर कहीं पे लेके जाना है, रिकॉर्ड करना है या कुछ रख के स्टेबल ऐसा रिकॉर्ड करना है, तो ऐसा कुछ सेल्फी स्टिक चाहिए। सेल्फी स्टिक बोल लो, स्टैंड बोल लो, अब या तो गोरिल्ला पॉड ले लो जो कि होता है कि मतलब आप ऐसे रख सकते हो, that's it. लेकिन अब आपको सेल्फी लेनी है, ऐसे करके व्लॉगिंग करनी है तो उसका अलग इशू, तो कुछ ऐसा स्टैंड मुझे मंगाना पड़ा। और ये है कि आप इसको यहाँ से ऐसे लूज कर सकते हो और ये ऐसे कर सकते हो, तो यही चीज़ आपकी पूरी ऐसा व्लॉगिंग स्टिक टाइप की बन जाती है। ये हुआ। और उसके बाद अगर कहीं आपको स्टैंड पे रखना है तो ये ऐसे आप ओपन कर सकते हो और इसको ऐसा वापस उल्टा लगा के इसका स्टैंड बना सकते हो। तो ऐसा ये बहुत सारी ऐसी फालतू की एक्सेसरीज हैं जो फालतू की लगती हैं, लेकिन अगर आपको इसका ट्रू यूज करना है तो ये आपको लेना ही पड़ेगा, और क्या कर सकते हो, there is no other option. अब उसके बाद ये सारी चीज़ें ले ली, uh, उसके बाद इन केस मान लो चलो ये इनकेस मान लो चलो ये सारी चीज़ें मैंने ले ली, मैं कहीं ट्रैवल पे गया, उसके बाद मुझे इसको रखना है कहीं पे, और मे बी चलो ठीक है लॉन्ग टाइम के लिए इसको रखना है मेरे को, तो मैं क्या करूँगा, ऐसे इसको एज it is ऐसे रख दूं तो घर का जो सारा सामान होता है उसकी सारी धूल जमती रहती है और ये नाटक सब होता रहता है, तो इसको सेफ भी रखना है भाई, तीस हज़ार की चीज़ है, तो उसके लिए आपको अलग से फिर ऐसा कुछ केस भी लेना होगा। अब अब इसके अंदर आपके Gopro रखने की चीज़ें और मेमोरी कार्ड रखने के वही सब सारे स्लॉट्स हैं, तो ये खुद अलग छः सौ सात सौ रुपये का है। तो कहने की चीज़ है कि क्वालिटी अच्छी मिल जाती है, एक्शन कैमरा है, लेकिन एक्स्ट्रा खर्चे जो है ना वो सात आठ हज़ार रुपये आप ऊपर लेके चलो। वही चीज़ एक स्मार्टफोन में जो ये वन प्लस मैंने लिया था, इसमें ये सारी चीज़ें नहीं है, हम अच्छे से सब कुछ कर सकते हैं। और बस एक चीज़ का जो रिक्वायरमेंट रहती है, जैसे कि मैं अभी बात कर रहा हूँ, वीडियो तो रिकॉर्ड हो रही है बट ऑडियो मेरी इसमें रिकॉर्ड हो रही है, तो माइक आपको अच्छा लेना ही पड़ेगा, चाहे आप स्मार्टफोन ले लो चाहे आप Gopro ले लो। Gopro में एक अलग नाटक और है, वो एक्सटर्नल माइक ऐसे सपोर्ट नहीं करता है, आ, उसमें आपको यहाँ पे जो इसका यूएसबी सी टाइप दिया हुआ है ये वाला पोर्ट, इसके लिए एक अलग माइक आता है और जो कि इसी टाइप में लगता है, और वो Gopro की कंपैटिबिलिटी के साथ अगर आप देखोगे तो नियर अबाउट चार से पाँच हज़ार रुपए का है। मैंने अभी तक वो लिया नहीं है, लेकिन मैं ट्राई कर रहा हूँ। I am not sure कि अगर ऐसा कोई पोर्ट हो जो सी टाइप में लग जाए और उधर three point five M M jack लग जाए, जो कि अब मैं ट्राई करने वाला हूँ, देखूंगा कि अगर कैसा रिजल्ट आया। I am not sure वो सपोर्ट नहीं करेगा, मैं नाइन्टी परसेंट श्योर हूँ। लेकिन जैसे कि ये वन प्लस के साथ आप देख रहे हो, ये मुझे मिला था क्योंकि वन प्लस में एनीवेज शो नहीं कर सकता क्योंकि उसी से रिकॉर्ड हो रहा है, वन प्लस में सी टाइप पोर्ट है, तो उसके साथ मुझे आ, मिला नहीं था, वो अलग से मैंने लिया कि मैं कहा चलो जब इतना महंगा फ़ोन ले रहे हैं तो ये तो ले ही लें। ये, ये बहुत महंगा नहीं है, ये थ्री नाइन्टी नाइन का है। तो ऐसा कुछ ये केबल आता है, तो ये एक तरफ से सी टाइप है और एक तरफ से थ्री पॉइंट फाइव है। तो अगर मैं चाहूँ तो इसको थ्री पॉइंट फाइव कनेक्ट कर सकता हूँ यहाँ पे, लेकिन अब ये काम करेगा नहीं, I am ninety percent sure. अगर किसी ने ट्राई किया है तो मेरे को कमेंट सेक्शन में बताना। आ, मुझे लगता नहीं है काम करेगा, लेकिन करके देखूंगा एक बार। लेकिन आ, मेरा काम चलता है क्योंकि कोई ऐसा इशू नहीं है, क्योंकि अभी भी देखो मैं फ़ोन से रिकॉर्ड कर रहा हूँ और ऐसा कोई इशू नहीं है। ये कैमरा मैंने लैपटॉप से कनेक्ट किया हुआ है और बाद में आ, मैं उसको मर्ज कर दूंगा। मर्ज करना भी ऐसा कुछ नहीं है, आपको बस सिंक में लाना होता है। अब लास्ट में सबसे इंपॉर्टेंट बात, सारे pros and cons आपने देख लिए, क्वालिटी किसकी बढ़िया है? तो क्वालिटी में अगर मैं जाऊं तो क्वालिटी दोनों की बढ़िया है, बट एक फैक्टर है। Gopro में अगर आप देखोगे तो वो तीन टाइप के रेजोल्यूशन सपोर्ट करता है, 1080p, then 2K, almost 2.7K और 4K। तो तीन टाइप के रेजोल्यूशन सपोर्ट करता है। बट इसमें क्वालिटी किसकी अच्छी है? वहीं पे आप स्मार्टफोन पे आ जाओ तो स्मार्टफोन अगर अच्छा है, जैसे मैं वन प्लस नॉर्ड की बात करूं तो ये फ्रंट कैमरा ही मोस्टली यूज़ होता है। फ्रंट कैमरा में ये भी 1080p और 4K, 2.7K खाली Go Pro में है, 1080p और 4K को सपोर्ट कर देता है ये। बट यूजुअली फ़ोन में हम लोग 4K नहीं यूज़ करते क्योंकि उसकी क्वालिटी उतनी अच्छी नहीं है, लेकिन Go Pro में है। Go Pro ऑब्वियसली इसीलिए बना है, एक्शन कैमरा है, और वो 1080p, 2.7, 4K तक अपनी क्वालिटी को रेजोल्यूशन के हिसाब से कंसिस्टेंट रखता है, मतलब वो डिलीवर करता है एक्चुअली। सो uh, मैं यूजुअली अपनी Go Pro की फुटेजेस 2.7K में रिकॉर्ड करता हूँ, तो ये बेनिफिट हमको Go Pro में मिल जाता है कि मैं 2.7K पे रिकॉर्ड करता हूँ, लेकिन YouTube में मैं उसको 1080p में रेंडर करता हूँ YouTube पे डालने से पहले। तो आ, क्या फ़ायदा हुआ, मैं फ़ोन से फ्रंट कैमरा से 1080p में रिकॉर्ड कर रहा हूँ और उसको 1080p में डाल रहा हूँ, बट Go Pro की जो वीडियोस है मैं उनको 2.7 के में रिकॉर्ड कर रहा हूँ, मतलब ऑलमोस्ट 2K में रिकॉर्ड कर रहा हूँ, लेकिन रेंडर कर रहा हूँ 1080p में, मतलब उसको डाउन स्केल कर रहा हूँ। तो बात तो वही हो गई, आपको आपको लगेगा फ़ायदा क्या हुआ, आप फ़ोन से ही रिकॉर्ड कर लो। बट अगर मेरी वीडियो 2.7K में रिकॉर्ड हो रही है और उसको मैं डाउन स्केल कर रहा हूँ तो उसकी क्वालिटी ज़्यादा अच्छी आएगी कंपेयर टू कि मैं 1080 में ही रिकॉर्ड कर रहा हूँ और ऑब्वियसली चलो 1080p में ही रेंडर कर रहा हूँ, तो वो तो नेचुरल हो गया। बट अगर मैं किसी हाई रेजोल्यूशन वीडियो को डाउन स्केल करके एक स्टैंडर्ड फॉर्मेट में रेंडर कर रहा हूँ तो उसकी क्वालिटी ज़्यादा अच्छी आती है। तो जो भी मेरे वीडियोस हैं उसमें अगर मैं उसको डाउन स्केल करके डालता हूँ उसकी क्वालिटी ज़्यादा अच्छी आती है। और not to mention obviously frame, phone में आपको एक लिमिटेड फ्रेम मिलता है, Go Pro में आपको वाइड, अल्ट्रा वाइड और इस तरह के मतलब बहुत वाइड फ्रेम होते हैं। जैसे कि आपने देखा होगा एक्शन वीडियोस में कि आपको पूरा स्काई से लेकर के ग्राउंड और जो भी आप रिकॉर्ड कर रहे हो वो सब दिख रहा होता है। तो उतना बड़ा फ्रेम लेकर के वो भी हाई रेजोल्यूशन में उसको आप डाउन स्केल भी करोगे ना तो उसकी क्वालिटी अच्छी रहेगी कंपेयर टू जो कि ऑटोमेटिकली या पहले से आपने 1080p में रिकॉर्ड करी हुई है। तो ये एक बेनिफिट मिल जाता है। तो आ, मैं ये बोलूँगा कि अगर आप अभी एकदम स्टार्ट कर रहे हो तो Just go with a smartphone, but provided कि आपका कैमरा अच्छा होना चाहिए। Go with the Samsung, OnePlus या फिर ओप्पो, जो भी आपको हाई रेजोल्यूशन प्रोवाइड करे, आपका एक्सपोजर लॉकिंग, फोकस लॉकिंग, ये सारे फीचर्स प्रोवाइड करे, दोनों बहुत इंपॉर्टेंट है। एक्सपोजर लॉकिंग और फोकस लॉकिंग ये बहुत इंपॉर्टेंट है। और आपके थोड़े बहुत फिल्टर्स तो खैर सब में होते हैं, क्योंकि वो बाद में जो एडिटिंग में पोस्ट प्रोडक्शन होता है उसको बचा लेते हैं काफ़ी। और नॉट टू मेंशन आपको एक्सेसरीज भी कम लेनी पड़ेंगी। तो start with a smartphone, good smartphone. GoPro के लिए तब तक मत जाना अगर आपको ट्रैवल व्लॉगिंग नहीं करनी है, और उसके बाद करनी है तो GoPro is best, travel vlogging के लिए बेस्ट है। और धीरे धीरे करके आप लर्न करो, थोड़ा सा समझो क्या होती हैं ये सारे जो कैमरे के टर्मिनोलॉजीज हैं, ये सारी चीज़ें समझो और स्टार्ट करो स्मार्टफोन से। बट हाँ, थोड़ा सा इन्वेस्ट कर लेना अच्छे स्मार्टफोन में। That's it. So that was all for this video. Hope you liked it. पसंद आई हो लाइक करना एंड सब्सक्राइब जरूर कर लेना। Stay tuned to GK Codelabs. Thank you guys, see you later.